जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों केवीएस 2023 का रिटन एग्जाम कट ऑफ कितना जाएगा, बहुत आसान भाषा में बिना घुमाए दो मिनट के अंदर आपके स्क्रीन पर आपका सारा डाउट खत्म कर देते हैं। देखिएगा कितना जनरल का कट ऑफ जाएगा 2023 में, कितना ओबीसी का जाएगा, एससी का जाएगा, एसटी का, या फिर ईडब्ल्यूएस और पीएच कैंडिडेट का। देखिएगा अगर हम आपके नंबर की बात कर लें तो KVS exam इस समय काफी घेरे में रहा है कि वो लीक हुआ है, लीक खबरों में बना रहा है। क्या आपका ज्वाइनिंग लेटर आपके हाथ में होगा? क्या आपके इतने नंबर बन रहे हैं? तो आप बिल्कुल सेफ हैं, उस सेफ जोन में आप आते हैं या आती हैं। GURUJI WORLD EXAM STUDY platform में आने के लिए आपका धन्यवाद। अगर हम 2023 कट ऑफ की बात करें तो उससे पहले 10 सेकंड में आपका एक बहुत आसान डाउट क्लियर कर देते हैं कि आखिर पिछला कट ऑफ कितना रहा होगा। देखिएगा 2018 में 150 नंबर का पेपर था, 150 क्वेश्चंस का पेपर था, सामान्य का 95 गया था, ये रिटर्न की बात कर रहा हूं, और ओबीसी का 94 गया था, एससी का 88 गया था 150 में, और एसटी का 79 गया था। वहीं अगर हम फाइनल कट ऑफ की बात कर लें, फिर हम जानते हैं 2023 का इस एग्जाम में कितना कट ऑफ जाएगा। फाइनल कट ऑफ गया था, यूआर का गया था, जनरल का अड़सठ दशमलव छह जीरो, ओबीसी का इतना गया था, एससी का इतना गया था और एसटी का इतना गया था। हमें उससे कंपैरिजन कर ली, हमने उससे कंपैरिजन तो कर ली। अब बात आती है कि आपका स्कोर वाकई में इतना कम है, क्या इतना जाएगा? तो देखिएगा KVS exam के लिए पीआरटी वाले जो बच्चे हैं, प्राइमरी एजुकेशन वाले जो बच्चे हैं, और वो प्राइमरी शिक्षक और शिक्षिका बनना चाहते हैं, तो समझिएगा दोस्तों, यहां पर अगर आपका स्कोर है, देखिए प्लस माइनस दो या तीन तो हो सकता है, लेकिन अगर इसके पहले मैं एक और चीज बता देता हूं, इस एग्जाम में अगर पूरी पारदर्शिता पारदर्शिता हुई है, पूरा सेफ जो है ये एग्जाम लिया गया है, कोई नकल नहीं हुई है, तो मैं ये कह सकता हूं मेरा ये दावा कतई गलत नहीं निकलेगा, क्योंकि बहुत सालों का अनुभव है। दोस्तों यूआर सामान्य की कट ऑफ की बात करें तो 120 प्लस माइनस फाइव एंड 10, 120 से 130 के इरा में आप आते हो, क्राइटेरिया में आप आते हो, तो भैया बिल्कुल सेफ हैं। ओबीसी कैंडिडेट अगर आप हैं तो 118, देखिए ओबीसी, ईडब्ल्यूएस और यूआर की बात अगर कर लें तो ups and down plus minus five इस तरीके का माना जाता है। ओबीसी में 118 से 123 हमारा प्रेडिक्शन है। एससी में अगर देखा जाए तो 115 से 120 माना जाता है। एसटी में अगर देखा जाए तो 2023 पीआरटी की कट ऑफ रहने वाली है 110 से 118। और पीएच कैंडिडेट में आप उससे पहले ईडब्ल्यूएस की बात कर लेते हैं जो वीकर है, ठीक है ना, यहां पर 117 से 122 रहने वाली है। और पीएच कैंडिडेट की बात करें तो वो रहेंगे दोस्तों दिव्यांगजन रहेंगे 85 से 100 के बीच में। अब मेरी बात यह है कि आपका स्कोर लगभग कितना बनेगा, आपको क्या लगता है? आप इस बार जो एग्जाम है ना, आप बहुत से बच्चे कहेंगे सर ये कट ऑफ का प्रेडिक्शन है, ये गलत भी हो सकता है। बिल्कुल हो सकता है। आप समझो इस चीज को, हमारे लिए क्यों ये सही है, 100% सही क्यों है, आपके लिए क्यों गलत है? क्योंकि मेरे लिए इसलिए सही है क्योंकि इस, इस बार का पेपर बहुत अप्स एंड डाउन्स वाला पेपर था, बहुत इजी पेपर आया और बहुत कठिन पेपर भी आया।
आपके शिफ्ट में, आपके हिस्से में कौन सा पेपर पड़ा, ये डिपेंड करता है आपके डेट पर, है ना। तो इसलिए आप बिल्कुल भयभीत ना हो और ऐसी तमाम वीडियो से बचने की कोशिश करें जिससे आपके तनाव को बढ़ाया जा सके, है ना। आप तनाव को कम करेंगे या घटाएंगे, समझो इस चीज को। GURUJI WORLD EXAM STUDY आपके हित की बात करता है। ज्वाइनिंग लेटर आपको थमा देगा, चाहे वो सरकारी नौकरी में सरकारी शिक्षक की कोई राज्य की वैकेंसी क्यों ना, ये नहीं तो अगली सही। और अगली का मतलब है ये नहीं कि आप सालों साल, इस साल आने वाले इस साल के अंत तक आपके हाथ में किसी भी शिक्षक और शिक्षिका किसी स्टेट लेवल में, केंद्रीय विद्यालय में, कहीं भी आपको कतई यहां पर हम निराश नहीं करेंगे। इसलिए सब्सक्राइब कर लें राष्ट्रहित में GURUJI WORLD EXAM STUDY। ये प्रेडिक्शन लोगों में शेयर करो कि क्या आपके नंबर इतने बन रहे हैं, अगर ये नंबर बन रहे हैं तो क्या आप पूछो उनसे, ये वीडियो शेयर करके अपने मित्रों से पूछो क्या ये वाला कट ऑफ सही है, क्या ये वाले कट ऑफ के अंडर में आप आ रहे हो और आपके कितने नंबर हैं। बहुत बढ़िया, वीडियो लाइक जरूर कर लेना। GURUJI WORLD EXAM STUDY platform की आप सभी के माता पिता को मेरा प्रणाम, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, ताल ठोक कर जय महाकाल। वीडियो हर जगह फैल, फैला दीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।